गाईज ये तो हम सब जानते ही है कि मच्छर हमारे खून को चूसने के लिए हमें काटता है लेकिन जो वो काट रहा होता है तो वो कुछ एक ऐसी चीज करता है जो सुनके आप हिरान रहे जाओगे वो हमें काटने के साथ-साथ हम पे सूसू भी करता है एक रिसर्स से पता लगा है कि कोई भी blood-sucking insects हमें काटने के साथ-साथ हमारे शरील पर सूसू भी करता है क्यूंकि हमारे blood से उसे nutrition चाहिए लेकिन हमारे blood में nutrition के साथ-साथ बहुत मात्रा में salt भी होता है जिसे वो urine के थूप फड़ा-फड़ से बाहर निकाल देता है तो अगली बार जब आपको खाटे तो आप याद रखेंगे वो आप इस सूसू भी कर रहा है So take care about it या आपके पहले से जानते थे, नहीं जानते तो चाट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा गाइस माल लीजिए कि अगर आपको कोई पेंटिंग बनाने को बोलें तो सबसे पहले आप क्या ढूंडेंगे टैंसिल, कलर्स लेकिन इटली की एक आर्टिस ग्यूलिया बनेंडेली पूरी दुनिया की पहली आर्टिस्ट है जो की कलर्स का इस्तमाल करती ही नहीं वो पेपर पे कोफी को गिरा के अपनी आर्ट बनाती है और ऐसी क्रियेटिविटी शायद ही आपने कहीं देखी होगी और वो दुनिया की पहली ऐसी आर्टिस्ट है जिन्होंने कोफी आर्ट को इंटेड्यूस किया है क्या आपको पहले से बात पता थी और नहीं पता थी तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलेगा इरिन डाम की एक महिला बहुत समय से बंजी जंपिंग करना चाहती थी एड्वेंचर किसे नहीं पसंद और इसके लिए वो जाम बिया गई और उन्होंने दिन चुना 31 दिसंबर 2011 का लेकिन जिस नदी के ऊपर से वो बंजी जंपिंग करना चाहती थी उस नदी में बहुत सारे मगरमश थे जैसे ही उन्होंने छलांग लगाई उसके बाद वो हुआ जिसका उन्होंने सपने में भी अंदाजा नहीं लगाया था वो जैसे ही कुदी रसी तूट गई और वो सीधे उस नदी में जाके गिरी जहाँ पर बहुत सारे मगरमश थे नदीका भाभ बहुत तेज था लेकिन उस बंदी ने हार नहीं मानी और जैसे तैसे करके पत्तुरों से टकरा टकरा के वो किनारे तक पहुँची और अपनी जान बचाई कभी कभी एडवेंचर हमारे लिए लेने के देने कर देते हैं लेकिन इस महिला की जाबाजी के लिए एक लाइक तो बनता है